अब लोग हमसे मिलने तक नहीं आएंगे। अभी सूचना मिली है कि यहाँ जितने सिक्योरिटी कर्मी हैं उनका जो है लिस्ट मांगा गया है। अरे भैया, इतना तत्परता अपराधी लोगों को पकड़ने में अगर नीतीश कुमार लगा देते, उनके अधिकारी लगा देते।
तेजस्वी यादव से मिलने गए फरियादियों से पुलिस ने अभद्र व्यवहार किया था, जिसके बाद राजद नेताओं ने सरकार पर हमला तेज कर दिया है। इसी कड़ी में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस दौरान तेजस्वी ने कहा कि जनता की बात अगर सरकार नहीं सुनती है तो ऐसे में जनता अपनी बात कहने विपक्ष के पास ही आएगी। विशेष क्या कुछ कहा तेजस्वी ने, सुनिए।
आवास के बाहर हमारे इतने सालों से हम लोग इस आवास में रह रहे हैं,
सर इधर देखिए सामने सर।
इतने सालों से हम लोग आवास में रह रहे हैं, क्या कोई खतरा उत्पन्न हुआ है मुख्यमंत्री के लिए? कभी कोई दिक्कत आई है? अब लोग हमसे मिलने तक नहीं आएंगे। हमारे विधायक हैं, विधायक दल की बैठक हो रही है, विधायक आ रहे हैं। जाहिर सी बात है अगर सरकार किसी की बात, जनता की, गरीबों की बात अगर नहीं सुनेंगे तो वो विपक्ष के पास आएंगे, तो उनको आकर के डेली हटाने का काम किया जा रहा है। अभी सूचना मिली है कि यहाँ जितने सिक्योरिटी कर्मी हैं उनका जो है लिस्ट मांगा गया है। अरे भैया, इतना तत्परता अपराधी लोगों को पकड़ने में अगर नीतीश कुमार लगा देते, उनके अधिकारी लगा देते, हमसे क्या खतरा है? हम लोगों से क्या खतरा है? इतने साल से रह रहे और जो सुरक्षा कर्मी अपनी ड्यूटी निभा रहा है, आप जो है उस पर आप चाहते हो कि कार्रवाई करें, आखिर कारण क्या है? आज भी नहीं, कई बार सचिवालय थाना के थाना प्रभारी बार बार आकर के जो गरीब बेबस जो लोग हैं, जिनको एक आस है, एक उम्मीद है कि यहाँ सुनवाई होगी, कार्रवाई होगी, उनको भगाने का काम करवा रही है यह सरकार, हटाने का काम करवा रही है यह सरकार। ये तो अद्भुत है। लगातार अपराध बढ़ता जा रहा है, लेकिन पुलिस मुख्यालय को यही खाली पेट्रोलिंग कराना है। दस सर्कुलर रोड के आगे ही केवल पेट्रोलिंग हो रही है, कहीं कोई जिला के मुख्यालय या PATNA जैसी राजधानी में कहीं कोई पेट्रोलिंग नहीं हो रही पुलिस की।